हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे बीएमएस के थर्ड सेमेस्टर स्वस्थ व्रत का फोर्थ चैप्टर ऋतुचर्या के बारे में। आयुर्वेद में ऋतु बहुत इजी चैप्टर बोल सकते हैं। ऋतुचर्या के बारे में हमारे फर्स्ट ईयर के अष्टांग हृदय और थर्ड ईयर के स्वस्थ व्रत में भी इस ऋतुचर्या के बारे में बताया गया है। तो चलिए हम पढ़ते हैं सिंपल और इजी वे से ऋतुचर्या के बारे में। ऋतुचर्या के बारे में हमें एक सिंपल सा श्लोक याद करना है, यानी ऋतौ ऋतुचर्या ऋतुचर्या, अर्थात ऋतु के अनुसार आहार विहार का पालन करना ही ऋतुचर्या है। यानी ऋतुओं के अनुसार हमें क्या-क्या खाना चाहिए, क्या-क्या पीना चाहिए, क्या-क्या करना चाहिए, यही ऋतुचर्या है। अब ऋतु कितनी कही गई हैं? ऋतु छह कही गई हैं, शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत। वैसे तो हम सबको याद होता है कि ऋतु कौन-कौन सी होती हैं, लेकिन जिन्हें याद नहीं होता है वो इस ट्रिक से याद कर सकते हैं। शिवग्री वस, सि फॉर शिशिर, व फॉर वसंत, ग्री फॉर ग्रीष्म, व फॉर वर्षा, स फॉर शरद, है फॉर हेमंत। इस प्रकार हम ऋतुओं को याद कर सकते हैं। अब आगे है काल विभाग। दो काल विभाग बताए गए हैं, पहला आदान काल और दूसरा विसर्ग काल। आदान काल को उत्तरायण और विसर्ग काल को दक्षिणायन बोलते हैं। पहला पॉइंट डाल लेते हैं आदान काल यानी उत्तरायण। उत्तरायण को अगर हम दो भागों में डिवाइड करें तो उत्तर प्लस अयन, इसका शाब्दिक अर्थ होता है उत्तर में गमन। आदान काल का जो काल होता है वो फोर्टीन्थ जैन से ट्वेंटी फर्स्ट जून तक रहता है। इसमें तीन ऋतुएं बताई गई हैं, शिशिर, वसंत, ग्रीष्म। सूर्य का गमन उत्तर दिशा में प्रारंभ हो जाता है। जब सूर्य का गमन उत्तर दिशा में प्रारंभ होगा तो पृथ्वी का सौम्य गुण धीरे-धीरे उसी तरह कम होता जाएगा, प्राणियों का बल भी कम होता जाता है और सूर्य का बल अधिक बलवान हो जाता है। जब सूर्य का बल अधिक बलवान हो जाएगा तो चंद्रमा का बल क्षीण हो जाएगा। इस, इसमें रस की अधिकता ज़्यादा होती है। शिशिर में तिक्त, वसंत में कसाय, ग्रीष्म में कटु। इसको अभी याद ना करें, इसको हम आगे एक इजी वे में समझा देंगे। अब आगे सेकंड पॉइंट था विसर्ग काल यानी दक्षिणायन। विसर्ग काल का जो काल है सिक्सटीन्थ जुलाई से फिफ्टींथ जनवरी तक होता है। इसमें तीन ऋतु बताई गई हैं, वर्षा, शरद, हेमंत। आगे है सूर्य का गमन दक्षिण दिशा में प्रारंभ होता है। पृथ्वी का सौम्य गुण अधिक हो जाता है, प्राणियों का बल अधिक होने लगता है, सूर्य का बल कम हो जाता है और चंद्रमा का बल बलवान हो जाता है। और रस की अधिकता वर्षा में अम्ल होती है, शरद में लवण और हेमंत में मधुर। इसको अभी याद करना चाहो कर लो, इसको हम आगे बता देंगे। अब शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत, इसमें जो शिशिर और हेमंत ऋतु है, इस ऋतु में सबसे अधिक बल होता है व्यक्ति में। फिर उसके बाद वसंत और शरद में मध्य बल होता है और ग्रीष्म और वर्षा में सबसे कम बल होता है। मैंने ये कुछ फ्लो चार्ट बनाया है, आप एग्जाम में ज़रूर लिखें। फ्लो चार्ट से हम एग्जामिनर को कम वर्ड में ज़्यादा समझा सकते हैं और ये इजी वे भी होता है।
इन बीच इनके बीच में हम एक लाइन कर देते हैं, ये एग्जाम में नहीं लगानी है, एक समझाने के लिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। रस होते हैं मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कसाय। इसको ऐसे करके लिखना है, मधु, मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कसाय। मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कसाय। अब देखें, शिशिर में तिक्त रस, बसंत में कसाय, ग्रीष्म में कटु, वर्षा में अम्ल, शरद में लवण और हेमंत में मधुर। यानी ये नीचे से पढ़ना है, मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कसाय। मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कसाय। नीचे से देखना है, मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कसाय। अब आगे देखते हैं। अब आगे है दोषों का संचय, प्रकोप, प्रसर। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। किस ऋतु में दोषों का संचय होता है, किसमें प्रकोप होता है और किसमें प्रसर होता है। संचय क्या होता है? जब दोष अपने स्थान पर रहकर इन्फेक्टेड होना शुरू हो जाते हैं तो उसे संचय कहते हैं। प्रकोप मतलब जब पूरा इन्फेक्शन हो जाता है और वो स्टार्ट कर जाते हैं आगे की ओर, प्रकोपित हो जाते हैं। प्रसर मतलब होता है जब वो फैलने लग जाते हैं, दूसरी जगह पर जाके फैलने लग जाते हैं, यानी प्रसर कर जाते हैं। तो सबसे पहले दोष का संचय होता है, फिर प्रकोप होता है, फिर प्रसर होता है। सबसे पहले एक तरफ ऋतुओं के नाम लिख लेंगे, शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत। फिर उसके बाद ऊपर लिखेंगे संचय, प्रकोप, प्रसर। ठीक ऐसे ही जैसे ये कॉलम बने हैं वैसे ही कॉलम बना लेने हैं। फिर वर ग्रीष्म के सामने और संचय के दो कॉलम छोड़ के नीचे लिखना है वात। फिर उसके बाद जैसे हम सीढ़ियाँ उतरते हैं वैसे ही लिखना है, लिखते जाना है। वर्षा के सामने और प्रकोप के नीचे लिखना है वात। फिर शरद के सामने और प्रसर के नीचे वात। फिर ठीक ऐसे ही जैसे सीढ़ियाँ उतरते हैं वात के नीचे लिखते जाना है। पित्त याद रहे, पित्त लास्ट में कॉर्नर पर आना चाहिए। अब आगे हेमंत के सामने और संचय के नीचे लिखना है कफ। फिर सबसे ऊपर आ जाना है, ऊपर कुछ नहीं लिखना है क्योंकि कफ का जो संचय होता है वो शिशिर ऋतु में भी होता है। शिशिर वाली लाइन छोड़ देंगे। फिर उसके बाद वसंत के सामने और प्रकोप के नीचे लिखेंगे कफ। फिर ग्रीष्म के सामने और प्रसर के नीचे लिखेंगे कफ। अब इसको पढ़ेंगे कैसे? वात का संचय होगा किस ऋतु में होगा? ग्रीष्म में। वात का प्रकोप किस ऋतु में होगा? वर्षा में। वात का प्रसर किस ऋतु में होगा? शरद में। अब ऐसे पित्त का है, पित्त का संचय किस ऋतु में होगा? वर्षा में। पित्त का प्रकोप किस ऋतु में होगा? शरद में। पित्त का प्रसर किस ऋतु में होगा? हेमंत में। ऐसे ही कफ का देख लेते हैं। कफ का संचय किस ऋतु में होगा? हेमंत में। कफ का प्रकोप किस ऋतु में होगा? वसंत में। कफ का प्रसर किस ऋतु में होगा? ग्रीष्म में। अब आगे है हेमंत ऋतु। सबसे पहले हम नीचे से स्टार्ट करेंगे हेमंत ऋतु। हेमंत ऋतु जो होती है वो मिड मिड नवंबर से मिड जनवरी तक होती है। हेमंत ऋतु इसको इसलिए बोला गया है क्योंकि हेम मतलब स्नो, इस ऋतु में सबसे ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है। सबसे पहले यह ऋतु किस काल में आती है? यह ऋतु विसर्ग काल की ऋतु है। आगे है अधिक शीत। हेमंत ऋतु अधिक शीत होती है क्योंकि इसमें स्नो पड़ता है। आगे है हेमंत ऋतु अंत में हिम यानी स्नोफॉल होता है।
आगे है रात्रि लंबी, इसलिए प्रातःकाल भूख लगाती है, दिन छोटे होते हैं, मधुर रस प्रदान होता है। मैंने आपको पिछली ट्रिक में बता दिया था, मधुर रस प्रदान होता है। अब जो हमारी अगली ऋतु है वो है शिशिर ऋतु। इसका जो टाइम पीरियड होता है वो मिड जैन से मिड मार्च के बीच का होता है। यह आदान काल की ऋतु है। आदान काल होने की वजह से बॉडी में रुक्षता अधिक होती है। शिशिर ऋतु में हेमंत चर्या का पालन अधिक मात्रा में करना चाहिए। अब हमारी अगली ऋतु है वसंत ऋतु। इस ऋतु का समय मिड मार्च से मिड मई के बीच का होता है। यह आदान काल की ऋतु है। सूर्य की किरणें लाल और गर्म होती हैं। हमें पता है अब धीरे धीरे आदान काल आ रहा है। आदान काल का मतलब सूर्य की किरणें धीरे धीरे बढ़ती जा रही हैं। इसमें कफ दोष पिघल जाता है, कसाय रस प्रधान होता है और प्राणियों का बल मध्यम होता है। इसमें सारा कुछ पिछली ट्रिक से ही सारा कुछ बना सकते हैं अपनी तरफ से। अब आगे है ग्रीष्म ऋतु। ग्रीष्म अवकाश हमारी कब पड़ती है? मिड मई से मिड जुलाई के बीच में। इस ये आदान काल की ऋतु है। सूर्य जगत के स्नेह का ग्रहण अधिक मात्रा में होता है। सूर्य तेज किरणों वाला होता है, बलहीन हो जाता है, कटु रस की उत्पत्ति होती है, वात दोष की वृद्धि होती है। अब है अगली ऋतु वर्षा ऋतु। इसका जो टाइम होता है वो मिड जुलाई से मिड सितंबर के बीच में होती है। यह विसर्ग काल की ऋतु है। इस ऋतु में अधिक वर्षा होती है, बलहीन होता है, अम्ल रस की उत्पत्ति होती है, अनाज उत्पन्न होता है, इंद्रधनुष दिखाई देता है और हरी घास उगती है और मेघ गरजने लगते हैं, मेघ यानी बादल गरजने लगते हैं, आदि क्रिया होती है। अब लास्ट में हमारी जो ऋतु है वो है शरद ऋतु, जो स्टार्ट होती है मिड सितंबर से मिड नवंबर तक। यह है विसर्ग काल की ऋतु है। इस ऋतु में पृथ्वी कीचड़ युक्त होती है, क्योंकि इससे पिछली जो ऋतु थी वर्षा ऋतु, उसमें बारिश होती है, इसीलिए कीचड़ युक्त होती है। इसमें लवण रस की प्रधानता होती है। इसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट है हंसोदक सेवन। एग्जाम में कई बार आ जाता है, इंपॉर्टेंट है कि हंसोदक सेवन किस ऋतु में वर्णन किया गया है, तो हमें बताना है हंसोदक सेवन शरद ऋतु में वर्णन किया गया है। हंसोदक सेवन अमृत के समान होता है। सूर्य की किरणों से गर्म हुआ और चंद्रमा की किरणों से शीतल जो जल होता है वह हंसोदक माना जाता है। अब हंसोदक सेवन के गुण, इसको एक शॉर्ट फॉर्म में लिख लेते हैं, D A N S, dance. तो पहला है डी फॉर दुष्टनाशक, ए फॉर अनविषयंद, एन फॉर निर्मल और एस फॉर शुचि। तो बस इतना ही था आज का हमारा टॉपिक ऋतुचर्या। होप करता हूँ आपको समझ आया होगा।